हेलो दोस्तों दोस्तों वाइन मेकिंग के इस चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों ये देखिए आज मैं इंडियन बियर यानी कि ये हंडिया बनाने जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये देखिए ये रानू गोली है, ये हंडिया इस रानू गोली से बनाई जाती है। तो दोस्तों ये रानू गोली एक प्रकार का ईस्ट होती है। तो ये है दोस्तों जड़ी बूटियों से बनाया जाता है। दोस्तों ये हंडिया झारखंड और उड़ीसा के कबीलों द्वारा बनाई जाती एक बियर है। ये दोस्तों कई रोगों में काम आती है। वहाँ पर कोई भी अगर बीमार होता है तो ये हंडिया पीता है तो इससे वो स्वस्थ हो जाता है, क्योंकि दोस्तों ये बहुत गुणकारी होती है, बहुत ही ये सेहत के लिए अच्छी होती है। दोस्तों पीलिया रोग में भी यह बहुत लाभकारी होती है। गर्मी के दिनों में यह पीने से शरीर को ठंडक मिलती है और लू वगैरह लगने का खतरा नहीं रहता है। तो यह है हंडिया बनाने के लिए देखिए Ranu balls है। तो ये मुझको आनंद भाई साहब जी ने झारखंड से भेजी है। तो अगर आपने भी ये मंगवाना हो तो उनका नंबर नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उनकी वेबसाइट भी मैं नीचे दे दूँगा, आप ऑनलाइन भी ये मंगवा सकते हो। तो चलिए दोस्तों हंडिया बनाना शुरू करते हैं। तो दोस्तों एक किलो चावल के पीछे हमने एक गोली का उपयोग करना है। तो दोस्तों ये मैं पहली बार ये बनाने जा रहा हूँ, इसलिए मैंने सवा तीन सौ ग्राम के आसपास ये चावल लिए हूँ। तो नेक्स्ट टाइम मैं बनाऊँगा तो मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बनाऊँगा। अभी ये मैं ये देखिए सवा तीन सौ ग्राम चावल लिए हूँ। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले चावल को अच्छी तरह से धो लेने का है। तो दोस्तों अभी मैं चावल को पातीला में डालकर उबाल लेता हूँ। तो इसमें दोस्तों पानी बचना नहीं चाहिए, पानी जो है इसी में सूख जाना चाहिए, यानी कि पानी को बाहर नहीं फेंकना है, इसी में डिसॉल्व हो जाना चाहिए। पानी उतना ही डालो, ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो दोस्तों इसको मैंने गैस के चूल्हा पर रख दिया हूँ। अब इसको पकने के लिए रख देते हैं। जब चावल पक जाएंगे तो हम इसका नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। ये देखिए हमारे चावल पक चुके हैं। अभी हम इनको स्टीम देंगे। थोड़ी देर स्टीम देने से ये पूरी तरह से पक जाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों अभी ज़रा सा ये कच्चा है, तो ये स्टीम देने से पूरी तरह से पक जाएंगे। अब इसके ऊपर मैं कपड़ा डालकर इनको ऐसे ही छोड़ देता हूँ ताकि इनको अच्छे से स्टीम आ जाए। तो दोस्तों ये देखिए चावल को हमने स्टीम दे दिए हैं, ये पूरी तरह से पक चुके हैं। अभी हम इसका नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। तो ये देखिए मैंने चावल को ठंडा होने के लिए छोड़ दिए हूँ। तो ये ठंडा हो जाएगा तो हम इसमें रानू बाल डालेंगे। तो दोस्तों हंडिया को ज़्यादातर कच्ची मिट्टी का जो बर्तन होता है उसमें बनाया जाता है, या फिर स्टील या पीतल का जो होता है बर्तन उसमें बनाया जाता है। तो दोस्तों ये देखिए मेरे पास भी ये कच्ची मिट्टी का बर्तन है, मैं पहले इसमें बनाने जा रहा था, लेकिन दोस्तों ये बर्तन पूरी तरह से कोरा है, यानी कि दोस्तों इसमें पानी जो भी होगा वो सूख जाएगा। दोस्तों झारखंड और उड़ीसा में जो बर्तन उपयोग करते हैं।
वो पुराना बर्तन होता है, उसके छिद्र बंद हो गए होते हैं, क्योंकि आग पर भी चावल उसी में पकाया जाता है, फिर उसी में ही फर्मेंट कर लेते हैं। लेकिन दोस्तों इसको मैं प्लास्टिक के कंटेनर में ही फर्मेंट करूँगा। एक दोस्तों यह भी फ़ायदा रहेगा कि प्लास्टिक के कंटेनर में फर्मेंट करने से अंदर पता चलता रहता है कि कैसा अंदर प्रोसेस हो रहा है। तो इसलिए दोस्तों मैं ज़्यादा प्लास्टिक या फिर कांच का ही जार उपयोग करता हूँ। तो दोस्तों अभी हम रानू बाल को अच्छी तरह से पीस लेते हैं, फिर हम इसको चावल में डालेंगे। तो दोस्तों एक किलो चावल के पीछे एक गोली डालना होता है। तो मैंने सवा तीन सौ ग्राम चावल डाले हैं, तो इनमें अभी मैं एक गोली डाल देता हूँ। आप चाहो तो इसमें आधी गोली करके भी डाल सकते हो, अगर आप अगर आपके भी चावल कम है तो आप इसमें आधी गोली करके भी डाल सकते हो, लेकिन मैं पूरी गोली ही डाल देता हूँ क्योंकि मेरे पास काफ़ी ये गोलियाँ पड़ी है अभी। दोस्तों ये देखिए मैंने चावल थोड़े डाल दिए हूँ, अभी ऊपर हम ये रानू डाल देते हैं। ऐसे ही ऊपर एक और लेयर चावल की बनाकर फिर रानू डालेंगे। ऐसे ही हम दो तीन लेयर इसकी बना देंगे। ये देखिए दोस्तों हमने चावल और रानू को इसमें डाल दिए हैं। अभी इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। दोस्तों इस डिब्बा के ऊपर आप चाहे तो कपड़ा भी बांध सकते हो, तो जो झारखंड वगैरह में बनाते हैं वो ऊपर कपड़ा ही बांध देते हैं। तो लेकिन दोस्तों मैं एयरलॉक लगाने जा रहा हूँ। ये देखिए ये एयरलॉक इसका ढक्कन के ऊपर लगा हुआ है, आप चाहो तो कपड़ा भी बांध लीजिएगा। तो दोस्तों ये तीन चार दिन तक चावल जो है फर्मेंट हो जाएंगे इसमें। तो फिर दोस्तों हम इसका नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। अभी दोस्तों इसको तीन चार दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो दोस्तों जब यह तीन या चार दिन बाद रेडी हो जाएगा तो मैं इसका नेक्स्ट पार्ट आपको दिखाऊंगा। तो आपको ये पीकर भी बताऊंगा कि यह कैसा बना है। धन्यवाद दोस्तों।